Hello everyone, welcome to the MEDICOS DEN. So आज मैं आपके norcet से related बहुत से डाउट clear करने वाली हूँ। मेनली स्टूडेंट्स को ऑप्शन वन एंड ऑप्शन टू का डाउट रहता है, तो हम इसमें ये डिस्कस करेंगे कि जो लोग ऑप्शन टू चूज़ करेंगे उन्हें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं या नहीं, डिपोजिशन मनी कैसे पे करनी है, एंड अगर ऑप्शन टू चूज़ किया है तो सेकंड लिस्ट कब तक आएगी, एंड बहुत से और भी मेन थिंग्स हैं जो हम इसमें clear करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखना। सो, तो इसमें आपके सारे डाउट्स clear हो जाएंगे, जितनी भी अनसर्टेनिटीज़ हैं वो सब clear हो जाएंगी। बेसिकली क्या होता है कि जो कोई भी नोटिस होता है, कोई भी रिज़ल्ट होता है, उसमें जो इंस्ट्रक्शंस लिखी होती है, आप प्रॉपरली अगर उसको पढ़ेंगे तो सारे डाउट्स वहीं से ही clear हो जाते हैं। तो देखते हैं कि अब इसमें क्या-क्या चीज़ें बोली गई हैं आपकी। तो पहले कुछ चीज़ें हैं जो फटाफट से देख लेते हैं, उसके बाद ऑप्शंस वन एंड टू के जितने भी डाउट्स हैं वो डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो सबसे पहले ये रिज़ल्ट टोटली प्रोविजनल है एंड वही candidate who will be fulfilling all the eligibility criteria will have confirm position, जो भी aiims की तरफ से आपकी एडवर्टीज़मेंट आई थी उस टाइम पे उसके हिसाब से। और फिर सेकेंडली क्या है कि जो इंस्टीट्यूट एलोकेशन है वो मेरिट के हिसाब से ही हुआ है एंड कैंडिडेट की जो प्रेफरेंस है उसमें वो भी चेक देखकर ये सब कुछ अलॉटमेंट की गई है, because ये हो चुका है इसलिए ये सब है। थर्ड वन इज़ जो PWBD candidates हैं आपके, उनका कंफर्मेशन उनके फिजिकल एग्जामिनेशन के बेसिस पे होगा एंड वो जो फिजिकल एग्जामिनेशन होगा वो जो रिस्पेक्टिव इंस्टीट्यूशन को अलॉट हुआ है उन्हीं के द्वारा होगा। वो एक कमेटी सेट करेंगे एंड वही एग्जामिनेशन करके फिर कंफर्म करेंगे that yes कि डिसेबिलिटी है एंड इस तरह से कंफर्मेशन होगा उस सीट का। द नेक्स्ट वन इज़ जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की फुलफिलमेंट से ही होगा। जो सभी सर्टिफिकेट्स हैं वो वेरीफाई किए जाएंगे पहले रिपोर्टिंग के टाइम पर। अगर कोई भी इंफॉर्मेशन गलत हुई तो जो कैंडिडेचर है कैंडिडेट का वो कैंसिल हो जाएगा on the spot. And the next one is अगर लिस्ट में आपका नेम है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको एम्प्लॉयमेंट मिली गई है, मीन्स आप कुछ भी क्लेम नहीं कर सकते। ये कोई प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट नहीं है कि अगर लिस्ट है, नेम है तो डेफिनेटली है, वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो फुलफिल होगा तो ही अपॉइंटमेंट होगा। The next one, the main thing, जो मिनिस्ट्री ऑफ health है, aiims जो फोर सेंट्रल हॉस्पिटल्स हैं, N N I T R D है, इन सबके पास अथॉरिटी है कि जो ये लिस्ट आपकी पब्लिश की गई है वो इसी लिस्ट को यूज़ कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते। लाइक अगर फॉर एग्जांपल कल को वो लोग कहें कि हमें कैंडिडेट्स नहीं चाहिए या इस लिस्ट के हिसाब से हमको अलॉटमेंट नहीं करना है, तो वो पूरी अथॉरिटी उनके पास है, कोई भी कैंडिडेट उनको ऑब्जेक्ट नहीं कर सकता उस टाइम पे। बट ऐसा नहीं होता।
बहुत ही कोई रेयर केस है तो ऐसा होता है, अदरवाइज ऐसा नहीं होता, but still you have to keep it in to mind. The next thing is, जितने भी प्रोविजनली सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उन सभी को ऑनलाइन पोर्टल पर लॉगिन करके एलोकेशन को एक्सेप्ट करना है एंड डॉक्यूमेंट्स की जो स्कैंड कॉपीज़ हैं उनको 17 तक आपने अपलोड करना है। The next thing is the main, the most important thing जिसमें स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा डाउट्स रहते हैं वो है ऑप्शन 1 या ऑप्शन 2। ठीक है, तो कैंडिडेट्स जिन्हें भी इंस्टीट्यूट अलॉट हुए हैं उनको ऑप्शन सिलेक्ट करने होते हैं, लाइक ऑप्शन 1 एंड ऑप्शन 2। अभी ऑप्शंस क्या हैं, तो ऑप्शन 1 मतलब आपको जो भी इंस्टीट्यूट दिया गया है, ठीक है, आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं और आप वहीं पे रिपोर्ट करेंगे एंड आपको कोई भी जो नेक्स्ट राउंड होने वाला है, लाइक सेकंड काउंसलिंग होने वाली है, आपको उसको उसमें पार्टिसिपेट नहीं करना, like all set. But what is option 2? तो ऑप्शन 2 में क्या होता है, इसका मतलब है कि आपने एक्सेप्ट कर लिया ऑफ़र बट आप नेक्स्ट राउंड में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हो। सिंपली इसका मतलब है कि आप अपग्रेड करना चाहते हैं अपनी एलोकेशन को। फॉर एग्जांपल, आपको आपकी 4 प्रायोरिटीज़ थी, लाइक जब आपको हॉस्पिटल्स चूज़ करने थे तो आपने इंस्टीट्यूशन ऐसे चूज़ किए। ये एग्जांपल एक, जैसे aiims विजयनगर था आपका फर्स्ट प्रायोरिटी, aiims भुवनेश्वर सेकंड था, aiims दिल्ली थर्ड था एंड aiims पटना आपका फोर्थ प्रायोरिटी था। तो आपको अलॉट हो गया aiims दिल्ली। तो इसका मतलब ये है कि वो ये जो टोटल अलॉटमेंट हुई है ये मेरिट बेसिस पे हुई है। ठीक है, तो आपने वो ऑप्शन 2 को एक्सेप्ट करा यहाँ पे, तो क्योंकि आपकी प्रायोरिटी aiims विजयनगर और जो आपका aiims भुवनेश्वर है, ठीक है, तो आप aiims दिल्ली को अपने पास ही, आपके पास ही है, लाइक ऑप्शन 2 आपने सेलेक्ट कर लिया और आपको चाहिए aiims Vijayanagar, but by chance आपको वो विजयनगर नहीं मिल पाया जो कि आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी थी, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी, आपका aiims दिल्ली रहेगा ही आपके पास। ठीक है, तो ये है, मतलब इसमें एक तरीके से आप अपना जो सीट है उसको अपग्रेड कर रहे हो। ठीक है, मतलब आपको थर्ड प्रायोरिटी नहीं चाहिए, आपको सेकंड या फिर फर्स्ट चाहिए, तो ये है ऑप्शन 2 बेसिकली। बट ऑप्शन 2 में क्या है कि आपको कुछ अमाउंट पे करना होता है जिसको कि सिक्योरिटी डिपॉजिट कहते हैं, एंड वो 25,000 का होता है जो कि ज्वाइनिंग के बाद आपको रिटर्न भी हो जाता है। और अगर कोई कैंडिडेट ये प्रोसीजर फॉलो ना करे जो कि इन्होंने ये बता रखा है पूरा, तो उसका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल हो जाता है वहीं पे ही।
तो अभी कुछ लोगों को बहुत सारे डाउट रहते हैं कि सिक्योरिटी डिपोजिशन है वो कैसे करना है। तो जब आप लॉगिन करते हो तो वहीं पे पेमेंट ऑप्शन आता है आपका, नी-, अ, देखना सेकंड लास्ट होगा पेमेंट ऑप्शन, आप उसको ओपन करते हो तो वहाँ पे एक पीडीएफ ओपन होगा आपका और उसमें जितना भी aiims का जो एग्जामिनेशन सेक्शन है उसका, अ, अकाउंट नंबर, उसका आईएफएससी कोड सब कुछ दिया होता है। तो बस आपको वहाँ पे 25,000, अ, डिपॉजिट करने हैं और जो भी रिसीट मिलेगा आपको वो आपको रख लेना है फॉर फ्यूचर रेफरेंस। सो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.